नमस्कार दोस्तों, नो अबाउट investment चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, Bandhan Bank के ऊपर एक और अनदर वीडियो आपके लिए यहाँ पर लेके आया हूँ और ये वीडियो लाने की वजह आपको सिर्फ और सिर्फ ये बताना है कि आपको यहाँ पर करना क्या चाहिए, क्या निवेश करना चाहिए या बेच कर निकल जाना चाहिए। आपको मतलब जितना हो सके सही रास्ता बताने की कोशिश करता हूँ और हो सकता है मेरे से भी गलती होती है, लेकिन इसीलिए मैं आपको कहता हूँ सर अपना रिसर्च जरूर से कीजिए। और आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा कि जो ये पंद्रह बीस दिनों के अंदर जो पच्चीस परसेंट गिर चुका है बैंक, अभी क्या ये बैंक ख़त्म हो जाने वाला है, यही आपको बताने की कोशिश करूँगा सर। तो वीडियो पूरा लास्ट तक ज़रूर से देखिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक ही रिक्वेस्ट है सर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकन को जोर से दबाइए और जुड़े रहिए नो अबाउट investment चैनल के साथ। तो सर देख पाएंगे तीन सौ पंद्रह रुपये के ऊपर Bandhan Bank ने क्लोजिंग दी है। और अगर आप अगर आप मेरे से पूछे पर्सनली कि मुझको Bandhan Bank कैसा लगता है, तो सर मेरे पोर्टफोलियो में भी Bandhan Bank का स्टॉक है और मैं यहाँ पर लंबे अवधि के निवेश के नज़रिए से ही यहाँ पर मैंने निवेश किया हुआ है। और आपको भी बताना चाहूँगा सर, पैनिक मत कीजिए, क्योंकि आज आपका आज का पैनिक, आपका आज का पैनिक आपके कल के प्रॉफिट के ऊपर इफेक्ट डालेगा। क्यों ये बता रहा हूँ, एग्जाम्पल के ऊपर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ सर। तीन सौ सत्तर के आसपास बैंक लिस्ट हुआ था, तीन सौ सत्तर के आसपास बैंक, अ, दो हज़ार अठारह में लिस्ट हुआ था, ठीक है सर। बहुत ज़्यादा पुरानी लिस्टिंग नहीं है और दुनिया देखी नहीं है सर बैंक के स्टॉक ने, Bandhan Bank के स्टॉक ने पूरा दुनिया जो है सर वो अभी तक देखी नहीं है सर, ठीक है। हाँ, हो सकता है कंपनी ने यहाँ पर थोड़ा बहुत देखी है, बैंक ने थोड़ा बहुत देखा है, लेकिन सर स्टॉक ने बहुत ज़्यादा दुनिया देखी नहीं है। और पच्चीस रुपये का जो यहाँ पर भारी कट, यानी कि साढ़े सात परसेंट का गिरावट एक दिन में ये स्टॉक भाग रहा है, मतलब गिर रहा है। आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बता देना चाहूँगा सर, ये बैंक एक दिन में चालीस परसेंट तक भी आपको भाग कर दिखा दिया है। जिन लोगों को पता है कि किस दिन भाग कर दिखाया सर, कमेंट करके ज़रूर तो बताइए। मुझे पता है आपके पोर्टफोलियो में अगर Bandhan Bank का स्टॉक है तो आपको मालूम होना चाहिए कि किस दिन Bandhan Bank का स्टॉक चालीस परसेंट एक दिन में भाग कर दिखा दिया था। और सर अगर आपको ये मालूम है तो सर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए, क्योंकि सर ये हम लोग फॉलो रखते हैं कि किस वक्त बैंक भाग रहा है। और एक लाइक हिट कीजिए लाइक के ऊपर। तो सर Bandhan Bank का स्टॉक आपको एक दिन में चालीस परसेंट भाग के दिखा देने का दमखम रखता है। और सर यहाँ पर तीन सौ रुपये से अगर चालीस परसेंट कैलकुलेट करने जाएंगे, तीन सौ बीस रुपये से तीन सौ पंद्रह रुपये से, तो चालीस परसेंट is equal to एक सौ बीस रुपया, एक सौ तीस रुपये के आसपास। तो सर भागने का दमखम तो बैंक के पास है, ठीक है सर। और आप सोचेंगे कि भाई तू तो टेक्निकल वगैरह कुछ किसी भी चीज़ के ऊपर कोई बात यहाँ पर कभी नहीं करता सर। देखिए निवेश अगर आप यहाँ पर करने जाएंगे और वहाँ पर अगर आप टेक्निकल देखने जाएंगे तो आप बाय नहीं कर पाएंगे, और अगर आप टेक्निकल के ऊपर, ऊपर टेक्निकल के ऊपर बेस करके निवेश कर देंगे तो हो सकता है सर जब ट्रेंड बदल जाए तो आपका जो पैसा है सर तो आप तब फंडामेंटल नहीं देखेंगे। तो सर यहाँ पर निवेश करने से पहले, निवेश करने से पहले फंडामेंटल एनालिसिस का ही महत्व ज़्यादा रहता है सर।
फंडामेंटल एनालिसिस आपको ये समझा देता है कि क्या बाय करना है और टेक्निकल एनालिसिस आपको ये बताता है कि कब बाय करना है, ठीक है सर। ये सिंपल थ्योरी है सर, सिंपल लॉजिक है। और अगर आप करंट सिचुएशन की बात करें तो यहाँ पर हो सकता है आपका जो टेक्निकल एनालिसिस है सर वो आपको बताएगा कि अभी बाय नहीं करना चाहिए, स्टॉक बहुत वीक है, बहुत ज़्यादा नीचे जाएगा। लेकिन सर अगर आप मेरे से पूछे कि पिछले अगले पाँच साल में क्या कुछ हो सकता है तो सर मैं आपको यहाँ पर सीना ठोक के बता पाऊँगा कि सर पाँच साल में बैंक का स्टॉक ही सात सौ पार जाने वाला है सर। मतलब ये पूरी तरह से मैं ये अनुमान है सर, मतलब डेफिनेटली होगा ऐसा नहीं सर, लेकिन मैं ये बताने का दमखम ज़रूर से रखता हूँ कि 700 पार जाने का दमखम पाँच साल के अंदर Bandhan Bank के स्टॉक के ऊपर है। क्यों? अगर आप सोचेंगे कि Bandhan Bank का स्टॉक कभी 700 गया ही नहीं सर, आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ सर, चार सौ सत्तर के लिस्टिंग के बाद ये बैंक का स्टॉक सात सौ चार रुपया तक गया था सर, चार सौ दस, सात सौ दस, सात सौ पाँच ऐसा भी गया था। कितने दिनों में गया था सर? अगर आप देखें अट्ठाईस मार्च, मार्च से लेकर अगस्त तक, यानी कि पिछले अगर आप देखें उस वक्त जब लिस्टिंग हुआ था सात आठ महीने के अंदर, छः सात महीने के अंदर अंदर स्टॉक का भाव अगर आप देखें एट्टी परसेंट तक बढ़ चुका था सर। एट्टी परसेंट तक स्टॉक सात महीने में, छः महीने में भागकर दिखा दिया था। और अब अगर आप आज सोचेंगे कि इस भाव पे मुझको लेना नहीं चाहिए, ये अगर येस बैंक की तरह टूटता हुआ नजर आया, गिरता हुआ नजर आया, तो सर देखिए ये खेल जो है सर आपको अगर समझना है तो आपको यहाँ पर पता ये भी आपके दिमाग में होना चाहिए कि सर बैंकों के जो यहाँ पर प्रोविजनिंग होती है सर, प्रोविजनिंग मतलब जिनको अगर आप देखिए एनपीए होने की संभावना जो यहाँ पर कहते हैं सर, ये जो पैसा ये नहीं आ सकता, इसके ऊपर एक अंदाज़ा लगा लेना, ये सारा कुछ के ऊपर बेस करके ये हो रहा है। तो सर अगर आप देखिए बैंक का अगर आप रिजल्ट के ऊपर पूरी तरह से फोकस करें तो आपको पता चल जाएगा कि बैंक की कोई यहाँ पर देखें तो जो इनका इंटरेस्ट अर्निंग है सर उसके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा है सर, कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ा सर, वो बहुत अच्छा यहाँ पर ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन प्रोविजनिंग थोड़ी सी बढ़ चुकी है, थोड़ी सी क्या बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, उसके चलते ही आपको यहाँ पर ये गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन सर ये बैंक्स है, ये बैंक्स है, इनका बिजनेस ये है लोन देना, लोन रिकवर करना। और उसमें सर आपको ये बत, चीज़ बताना चाहूँगा, आप अपने घर के बड़े बुजुर्गों से सुने होंगे कभी कि अगर बड़ा धंधा करना है, धंधा मतलब बिजनेस, अगर बड़ा बिजनेस करना है, बड़ा धंधा करना है तो तुमको बड़ा लॉस भी यहाँ पर बुक करना होगा, वो उसकी हिम्मत तुम में हो रहना होगा, तभी तुम कोई बड़ा बिजनेस कर पाओगे। और सर प्रोविजनिंग की बात करें तो प्रोविजनिंग में अगर इनका प्रोविजनिंग बढ़ रहा है तो सर इसका मतलब ये समझने की कोशिश कीजिए, बैंक उस प्रोविजनिंग को ठीक करने के लिए अपना जी जान लगा देगा। और सर जी जान लगाने के बाद वो प्रोविजनिंग अगर ठीक हो गया तो और उनका इंटरेस्ट इनकम जो सर वो तो ठीक ही है सर, उसमें भी आपको तूल पकड़ती हुई तेज़ी नज़र आएगी। तो सर मैं आपको यही कहना चाहूँगा, ये अभी निवेश करने के लिए सही मौका है, सही टाइम है। Bandhan Bank के स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रहने दीजिए, ज़्यादा छेड़खानी मत कीजिए, ये बैंक आपको डूबता हुआ नज़र नहीं कभी नहीं आएगा। इनका जो बिजनेस मॉडल जिसको कहते हैं सर बहुत ही अच्छा है, बेहतरीन है। और आपको ये भी बताना चाहूँगा सर, ये स्टॉक आपको 700 पार तो ज़रूर से जाने वाला है। और ये एक और जिसको कहते हैं सर वेल्थ क्रिएटर जिसको कहते हैं सर, आपका जो वेल्थ है उसको सर बढ़ाएगा, डेफिनेटली बढ़ाएगा। और सर किसी स्टॉक में अगर आप देखें इन्वेस्टर्स की जो की है रुचि बनने के लिए, इन्वेस्टर को समझने के लिए, सभी स्टॉक को समझने के लिए थोड़ा बहुत ज़्यादा वक्त लग जग, जग, जल, वक्त लग जाता है, लेकिन सर उसके लिए आपको पैनिक नहीं करना है। और मेरी राय पूछे तो सर मैं आपको बताना यही चाहूँगा सर, सर देखिए 700 जाने के बाद ये स्टॉक 380 दोबारा से आया था, उसके बाद 600 भी गया था। तो सर जिसका स्ट्रक्चर अगर आप देखें थोड़ा बहुत स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरह है। और सर अगर आपको ये देखना होगा क्या इनका एनपीए बढ़ रहा है, कितना इनका एनपीए बढ़ा है सर, एनपीए में आपको सुधार ही देखने को नजर आएगा सर। और आप आज आपको बताना चाहूँगा, बस आप एक बार रिसर्च कर लीजिए, देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद आप बस यहाँ पर निवेश कीजिए। आपका जो पैसा है सर वो पैसा मल्टीबैगर रिटर्न यहाँ पर दे सकता है आपको, मल्टीबैगर रिटर्न आपको मिल सकता है Bandhan Bank के स्टॉक के ऊपर। मतलब इतना ज़्यादा पोटेंशियल है, इतना ज़्यादा दमखम तो मुझको दिखाई दे रही है। बाकी शॉर्ट टर्म में हो सकता है स्टॉक आपको दो सौ भी ज़्यादा हुआ नजर आए तो एक्युमुलेट करते जाइए। लेकिन सर आप ये सोचिए कि, कि पैसा आपका है, आपको डिसीजन लेना है। और स्टॉक कितना नीचे जाता है ये देखने वाली बात है। मुझको जो लगता है सर स्टॉक यहाँ पर दे, यहाँ पर से 270 तक मैक्सिमम जा सकते हैं, उसके बाद रिकवरी आनी, आने की चांस ही ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पर अगर आप देखिए 270 के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिमांड नजर आएगा, क्योंकि 270 के ऊपर बहुत अच्छा बेस बना चुका है बैंक ने, तो 270 तक हो सकता है गिरे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वहाँ तक जाना ही चाहिए। बाकी 270 के ऊपर बहुत ही अच्छा खासा एक अगर आप देखिए बेस बन चुका था। और कोविड के ज़माने में भी अगर आप देखिए मार्च अप्रैल मई के महीने में भी वहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर एक बेस बनाया था स्टॉक ने, तो आपको ये नज़र में रखना चाहिए। बाकी जिनके पास है पकड़ के रहिए, छोड़ना मत, स्टॉक ज़रूर से यहाँ पर आपको अच्छा खासा रिटर्न देगा। और हो सकता है आपका थोड़ा वक्त ज़्यादा लग जाए सर, ठीक है, आपका थोड़ा जो investment का टेन्योर है वो थोड़ा बड़ा हो सकता है, लेकिन सर रिटर्न भी बड़ा ही होगा। तो यही आपको समझाने की कोशिश थी। वीडियो कैसा लगा एक लाइक ज़रूर से करके बता दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जुड़े रहिए नो अबाउट investment चैनल के साथ। Thank you, जय हिंद।